दुनिया की आखरी सडक इसके आगे खतम हो जाती है दुनिया नहीं मिलती अकेले जाने की इजाज़त आपको हम आज एक ऐसी सडक के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे दुनिया की आखरी सडक कहा जाता है इसके बाद दुनिया खतम हो जाती है बता दें कि उत्तरी ध्रूव प्रित्वी का सबसे सुदुर बिंदू है इस जगर पर प्रित्वी की धूरी गूमती है नौर्थ पोल उत्तरी ध्रुव हमारी धर्ती का सबसे सुन्दर पॉइंट है इसकी दूरी पर प्रित्वी घूंती है यूरोप इस बिंदू के काफी करीब है नौर्वे का आखरी छोर है जहां से आगे जाने का रास्ता दुनिया की आखरी सरक माना जाता है प्रित्वी के छोड और नौर्वे को जो सरक जोडती है उसे E69 कहा जाता है सबसे ज्यादा सर्दी होने के बावजूद भी इंसान यहां रहता आया है E69 को अगर दुनिया की अंतिम सरक कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा इससे आगे कोई सरक नहीं है बर्फी बर्फ छाई है समंदर ही समंदर जानकारी के लिए बता दें कि उत्तरी ध्रूव ही आर्क्टिक सागर कहलाता है अकेले गारी चलाना मना E69 हाईवे पर कई ऐसे जगह है जहां अकेले गारी चलाना भी मना है 14 किलोमेटर लंबा है ये हाईवे यहां आप कई लोगों के साथ ही गुजर सकते हैं कुछ रास्ते तो ऐसे भी हैं कि किसी के भी गुम होने की संभावना यहां हमेशा बनी रहती है मचली का होता है कारोबार इस इलाके का विकास साल 1930 में हुआ पहले यहां मचली का कारोबार होता था 1934 में इस इलाके के लोगों ने मिलकर निर्नए लिया उनका मानना था कि ये सैलानियों के लिए भी खुले ताकि इनकम का एक जरिया बन सके ना सूरज डूपता ना होती रातें खतम, इसके पीछे हाला की भागौलिक कारण है, उतरी धुरूफ के पास होने के कारण ही सरदियों में यहां रातें खतम ही नहीं होती और गर्मियों में सूरज डूपता ही नहीं, लोग करते हैं अलग रहना पसंद, यहां रहने वाले लोग बाकी दुनिया से अलग रहना ही पसंद करते हैं, उन्हें बड़े बड़े शहर भी नापसंद हैं, अब यहां मचुवारों के कारण सब कुछ बदल गया है, मचलियों का बिजनेस काफी बढ़ता जा रहा है, इसके अलावा किंग केकड़े भी यहीं पकड़े जाते हैं, यहां कुछ भी किसी के इज प्रकृती महान हैं, दुनिया भर से आते हैं लोग, साल के अंत में दुनिया भर से लोग नौर्थ पोल देखने आते हैं, यहां नेचुरल लाइट्स हैं जिनको देखने के बाद यहीं लगता है कि जननत तो बस यही है, यही है, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको प सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद